गुड इवनिंग, नमस्कार। मेरा नाम प्रणय छिब्बर है, मैं और मैं असिस्टेंट प्रोफेसर कॉमर्स हूँ गवर्नमेंट पीजी कॉलेज जलेसर में। जैसा कि PFMS आईडी के अंदर हमको Zero Balance Account को मैप करना है, उसके लिए मैं एक छोटा सा video आपके सामने लेकर आया हूँ। अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिएगा और जो इससे ज़रूरत की चीज़ें हैं वो मैंने डिस्क्रिप्शन में भी पोस्ट करने की कोशिश की है। सिंपली जाइए, ये जो वेबसाइट है इसका लिंक मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। यहाँ पे यहाँ राइट साइड में टॉप में आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। जब आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे ना यहाँ पे, तो ये पेज खुलकर आएगा। यहाँ यूज़र नेम पासवर्ड पूछ रहा है, आप प्लीज़ गौर करिएगा इस बात पे कि यूज़र नेम आपके कॉलेज में दो हो सकते हैं, एक होगा एडमिन का और एक होगा ऑपरेटर वाला, यानी जिसमें सारे हम काम करते हैं, ट्रांजेक्शन्स वगैरह रेज करते हैं वो वाला। तो यहाँ एडमिन वाला जो आपका बेसिकली पासवर्ड यूज़र नेम है वो आपको एंट्री करना है। अगर आप भूल गए हैं पासवर्ड, ये यहाँ फॉरगॉट पासवर्ड का नाम आ रहा है, आ, मतलब ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से आप जाके फॉरगॉट पासवर्ड कर लीजिए। जो रजिस्टर्ड ओटीपी होगा, रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होगा, फ़ोन नंबर होगा, उस पर ओटीपी आ जाता है, इजीली आप पासवर्ड रिसेट कर सकते हैं। आ, मैंने भी ऐसा किया है वैसे, लेकिन यहाँ मेरी आईडी में डालते हुए और डालने के बाद जो है लॉगिन कर लेता हूँ। जब मैं लॉगिन करूँगा तो आप देख सकते हैं ये मेरे कॉलेज का पेज जो है ये ओपन हो चुका है। यहाँ मुझे सिंपली इतना सा काम करना है कि मुझे माई स्कीम्स कॉलम में जाना है। ये आपकी ऑपरेटर वाली आईडी में नहीं आएगा, केवल एडमिन वाली आईडी में आएगा। माई स्कीम आईडी में जाना है, ऑप्शन में जाना है और Register New Scheme पे क्लिक करके छोटा सा काम करना है। मैं बता रहा हूँ आपको। सेलेक्ट स्कीम करिए, पहले ही ऑप्शन में सेलेक्ट स्कीम पे आप क्लिक कर दीजिएगा। देखिए सेलेक्ट स्कीम पे मैं क्लिक करता हूं। जब आप क्लिक करेंगे तो एक नया डायलॉग बॉक्स खुलेगा। यहाँ स्कीम नेम आपको टाइप करना है, जैसा कि बताया गया था वीसी में यूपी टू, यूपी टू आप जैसे ही सर्च करेंगे यहाँ आ जाएगा Rashtriya Uchchatar Shiksha Abhiyan 9170 UP to. इस पर क्लिक करेंगे, ये यहाँ सेलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद सेलेक्ट फंडिंग एजेंसी में I will receive funds from this agency, तीसरे नंबर के चेकबॉक्स को जरा चेक कर लीजिएगा। क्लिक करते ही यहां पर एक ऑप्शन का ये विंडो छोटा सा डायलॉग बॉक्स जो है वो और ओपन हो जाएगा। इस पर सर्च पे क्लिक करिएगा। सर्च पे क्लिक करके आपको एजेंसी का जो नाम लिखना है, वैसे आप टाइप भी कर सकते हैं, लेकिन सामने ही मौजूद है UP state council of higher education. UP state council of higher education को यहां पे सेलेक्ट कर लीजिए और simply check S N A details को क्लिक कीजिए। जैसे मैं क्लिक करूंगा यहां पर उस अकाउंट का विवरण आ जाएगा जो केनरा बैंक में खुला है। ये वो अकाउंट है जिसमें हमने जो है सारा पैसा जो RUSA अकाउंट में बैलेंस में था विद इंटरेस्ट ट्रांसफर किया है। तो ये हमारा स्टेट का नोडल अकाउंट है। हमें ऐड करना है Zero Balance Subsidiary Account जो आपने हाल ही में खुलवाया होगा। यहाँ सिंपली क्लिक करिएगा बगल वाले चेक पे। जैसे हम क्लिक करेंगे ये जहां पे ब्लैंक हो जाएंगी चीजें, अकाउंट नंबर वगैरह। यहां से आप अपनी ब्रांच का चयन कर लीजिए। ये देखिए ब्रांच एड्रेस में सेलेक्ट ब्रांच में जाइए, बड़ा इजी सा प्रोसेस है। जैसे मैं अपने यहाँ की ब्रांच जो है आपको भी सर्च करके दिखा देता हूँ।
ऑप्शन ये भी आपके पास मौजूद है कि आईएफएससी कोड डाल के सर्च कर लीजिए, एमआईसीआर डाल लीजिए, पिन डाल लीजिए। मैंने मेरे लिए इसने काम किया, मैं जलेसर लिखा मैंने, और जैसे ही मैंने सर्च किया तो देखिए सबसे ऊपर जलेसर में एक ही ब्रांच है तो निकल के आ गई। मैंने इसको यहाँ से क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है। आप अपनी ब्रांच का आईएफएससी कोड डालिए या सर्च करके यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये ब्रांच यहाँ पे सेलेक्ट होके अपने आप आ जाएगी। उसके बाद आपसे अकाउंट नंबर डालने की गुजारिश है, तो मैं एक हाइपोथेटिकल नंबर डाल के दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे मैंने कुछ भी नंबर डाला जो मेरे अकाउंट नंबर जो पासबुक में लिखा होगा, Zero Balance वाली नई पासबुक में, और उस एजेंसी का नेम एज पर बैंक, यानी ये कॉलेज का नाम पूछ रहा है, हमारे कॉलेज का नाम या कुछ भी हो सकता है, government PG college Jalesar, government college Barabanki, Sambhal, Faizabad, या जो भी जो भी आपका पासबुक में नाम अपडेटेड है इस नए Zero Balance खाते की पासबुक में, वो यहाँ आप लिख दीजिए सिंपली। जैसे ही आप लिखेंगे उसके बाद, यानी यहाँ पे एक देख लीजिए एक बार, सिंपली स्कीम सेलेक्ट करी, यहाँ पे ये काउंसिल सेलेक्ट करी, काउंसिल ऑफ हायर एजुकेशन, यहाँ सर्च में गए, हमने ब्रांच सेलेक्ट कर ली, ब्रांच का नाम यहाँ आ गया, खाता नंबर डाल दिया और सिंपली अपना नाम कॉलेज का यहाँ पे जो पासबुक में लिख के आया है वो यहाँ पे डालने के बाद agency account scheme component mapping पे क्लिक किया। यहाँ पर एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स खुलेगा, चाहे तो यहाँ बल्क पे क्लिक कर दीजिएगा, अपने आप नीचे क्लिक हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन भी है, सीधे यहाँ क्लिक कर दीजिएगा, तब भी यहाँ अपने आप क्लिक हो जाएगा। सर्च यहाँ पे सेव कर दीजिएगा। जैसे ही आप सेव करेंगे उसके बाद जब आपने पूरी डिटेल भर दी है, आपको सिंपली ये नीचे वाला देखिए, ये सेव आपको दिख रहा होगा कैंसिल के बगल वाला, जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे आपका नोडल अकाउंट जो नोडल से लिंक करने वाला Zero Balance Subsidiary Account है वो आपकी आईडी के अंदर मैप हो जाएगा। चेक करने के लिए कुछ नहीं करना है, मैं एक्चुअली पहले ही कर चुका हूं तो मैं आपको दिखा देता हूं। सेव करने के बाद वापस जाइएगा कहां पे, मास्टर्स में। उससे पहले एक बात और बता देता हूं, सेव करने में अगर कोई एरर आए तो एक तो एजेंसी अकाउंट स्कीम मैपिंग रह जाती है, तो उस पर क्लिक करके प्लीज वहां पे जैसे मैंने पहले बताया वैसे कर लीजिएगा। या हो सकता है कि आप ब्रांच सेलेक्ट करने से रह गए हो या खाता नंबर ना लिख रहा हो, तो सारे को जो है कॉलम्स को प्रॉपरली भरना है। उसके बाद आप जाइएगा माई स्कीम्स में, मैनेज में। जब आप मैनेज में जाएंगे तो देखिए दोस्तों, ये मेरा मैनेज वाला जो नया वाला खाता था ना, वो मैंने यहाँ ऐड कर दिया है। अभी वो पेंडिंग है उसका बैंक स्टेटस, यानी बैंक से उसका स्टेटस अपडेट हो जाएगा जैसे ही, उसके बाद एजेंसी इसको अप्रूवल कर देगी और हमारा ये जो प्रोसेस है ये कंप्लीट हो जाएगा। पुराना वाला खाता जो है, जो इससे पहले जिससे सारा लिंक था, वो भी यहाँ पर दिखा रहा है। उम्मीद करता हूँ कि मेरे इस video से थोड़ी मदद मिलेगी। Good night and very I wish you all a very happy new year. Thank you so much.